दोस्तों कर आप भी चाहते हैं कि भारतिय टीम सुपरेट राउंड में बहतर प्रदर्शन कर सेमी फाइनल में जगा पक्की करें तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों सुपरेट में पहुंचते ही भारतिय टीम को एक साथ मिली है पांच बड़ी खुशखबरी जारी हुआ सुपरेट का कार रिकरम आठ दिनों में तीन बड़ी टीम से भीड़ेगी टीम इंडिया आई सीसी ने कर दिया बड़ा उलट फेर कई टीमों को लगे बड़े जटके लेकिन भारतिय टीम को मिली एक साथ पांच पांच बड़ी खुशखबरी जिसमें एक खुशखबरी ऐसी जिसे सुनकर खुशी से जूम उठेंगे आप सुपरेट में मचने वाला है तहल का अब शुरू हो गई या असली पिक्चर तो आखिर कार क्या है पूरा माम पहुचने का मौका मिल पाएगा या फिर नहीं अपनी राए नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दें दोस्तों जैसा कि आपको बताए टी-20 वर्ल्ड कप काफी ज्यादा रोमान चकंदाज में आगे बढ़ रहा है ऐसे में भारतिय टीम को लगातार जीत दर्ज करने का पहुचने के साथ बाएगा बारतिय टीम को अगे बहतर प्रदर्शन करने के साथ जीत का मौमेंटम अगले दोर में मदद पहुचा देगा तो वहीं दूसरी बड़ी खुशकबरी भारतिय टीम के मैच को लेकर सामने आई है आपको बता दें भारतिय टीम को अगले राउंड में बड़ी टीम के खिलाफ मैच नहीं खेलना है हाला कि बड़ी टीम का मतलब ये नहीं है कि वो अमेरिका और कैनेडा जैसी टीम के खिलेगी बलकि भारतिय टीम को मजबूत टीम के खिलने का मौका नहीं मिलेगा क्योंकि न्यूजिलेंड पाकिस्तान जैसी दिगज टीमें इस वर्ल्ड कप से बाहर हो चुकी है ऐसे में भारतिय टीम को बांगला देश और अफगानिस्तान जैसी टीम के खिलने का मौका मिलने वाला है तो वहीं भारतिय टीम के लिए तीसरी बड़ी खुशखबरी भारतिय टीम के अगले मैच को लेकर है दरसल अब भारतिय टीम को आने वाले समय में न्यूयोर्क के मैदान की जगह पर वेस्ट इंडीस के मैदान पर खेल रहे हैं जहां पर बल्लेबाजों को काफी ज्यादा फायदा मिलता है ऐसे में मैच काफी ज्यादा हाई स्कोरिंग होंगे जिसके चलते भारतिय टीम को बल्लेबाजी के चलते जीत दर्ज करने का मौका मिल सकता है इसके लावा भारतिय टीम के लिए चौत्ती बड़ी खबर रोहित शर्मा को लेकर सामने आई है आपको बता दे रोहित शर्मा पाकिस्तान के खिलाफ मैच के अंदर चोटिल हो गए थे जिसके बाद माना जा रहा था कि रोहित शर्मा आगे टोनामेंट में नहीं खेल पाएंगे लेकिन अब रिपोर्ट सामने आई है कि रोहित शर्मा पूरी तरह से फिट है और आने वाले मैच में कप्तान के तोर पर मैदान पर उतरेंगे इसके लावा अंतिम खुशकबरी भारतिय टीम के सभी खिलाडियों का फॉर्म में आना है जी हाँ दोस्तों भारतिय टीम के लिए सुरे कुमार यादव और शिवम दूबे चिंता का विशह थे लेकिन उन्होंने अपनी फॉर्म हासिल कर ली है तो वहीं विराट कोहली भी अपनी फॉर्म को हासिल कर सकते हैं ऐसे में सभी खिलाडियों का फॉर्म में आना भारतिय टीम के लिए आने वाले मैच में फायदा पहुचा सकता है तो दोस्तों आपको क्या लगता है भारतिय टीम को इस बार सेमी फाइनल में पहुंचने का मौका मिल पाएगा या नहीं अपनी राया नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर दें दोस्तों जैसा की आपको पता है टी टुएंटी वर्ल्ड कप दोजार चौबिस काफी ज्यादा रोमान चकंदाज से आगे बढ़ रहा है जहां पर अभी तक भारतिय टीम ने बहतर प्रदर्शन करते हुए तीन मैच खेले हैं और तीनों मैच में जीत हासिल की है जहां पर भारतिय टीम ने सबसे पहले आइरलेंड की टीम को आठ विकेट से हराया और इसके बाद पाकिस्तान की टीम को चैरन से हरा दिया और हाल ही में साथ विकेट से अमेरिका की टीम को भी हराया इसके चलते सुपर 8 राउंड में भारतिय टीम ने एंट्री पक्की की ऐसे में भारतिय टीम का अगला मैच कैनडा की टीम के खिलाफ 15 जून को रात 8 बजे से खेला जाएगा जिसके लिए दौनों टीम में पूरी तरीके से तैयार हो चुकी हैं लेकिन इस बीच मैच के शुरू होने से पहली भारतिय टीम को तीन सबसे बड़े जटके एक साथ में लग चुके हैं जी हाँ दोस्तों भारतिय टीम के ज्यादा तर खिलाडी अभी तक फार्म में नहीं लोट पाए हैं हाला कि भारतिय टीम को जीत मिल रही है लेकिन कुछ खिलाडियों के खराब पर दरशन के कारण चिंता बड़ी है आपकी जानकारी के लिए बता दें भारतिय टीम के लिए गेंदबाजी में अरशदीप सिंग ने अमेरिका के खिलाफ सबसे स्यादा चार विकेट नौरन दे कर लिये थे ऐसे में उनकी गेंदबाजी पर तो किसी को भी सवाल नहीं है और इनका साथ दे रही जस्परीद बुमरा भी काफी बहतर गेंदबाजी करते हुए मैच में मैं अफ दा मैच का अवार्ड ले चुके हैं ऐसे में जस्परीद बुमरा और अरशदीप सिंग को एक बार फिर से गेंदबाज के तोर पर शामिल किया जाएगा लेकिन इनका साथ दे रहे महमत सिराज अभी तक फॉर्म में नहीं लोटे हैं ऐसे में माना जा रहा है कि अगले मैच में महमत सिराज बहतर पुरदर्शन करते हुए दिखाई दे सकते हैं अगर ऐसा नहीं होता है तो शायद उन्हें टीम से बाहर का भी रास्ता इसके बाद में दिखाया जा सकता है लेकिन भारती टीम की सबसे बड़ी कमजोरी फिलहाल टीम की गेंदबाजी नहीं बलकी भारती टीम की बल्लेबाजी है क्योंकि भारती टीम के तरफ से ज्यादा तर बल्लेबासों का खराब प्रदर्शन देखने को मिला है जिसमें विराट कोहली मुक्य गुनेगार रहे हैं दरचल विराट कोहली को इस बार टी-20 वर्ल्लकप के अंदर ओपनिंग करने का मौका रोहित शर्मा के साथ दिया गया था ऐसे में रोहित शर्मा के ओपर काफी बड़ी जिम्मेदारी रहने वाली है कि वो विराट कोहली को टीम से बाहर करेंगे या फिर तीसरे नमबर पर बल्लेबासी करने का मौका देने वाले हैं क्योंकि विराट कोहली ने अभी तक ओपनिंग करते हुए बिलकुल भी बहतर प्रदर्शन नहीं किया है और तीन मैच के अंदर मातर पांच रन बनाए है ऐसे में माना जा रहा है कि ये शस्वी जैसवाल को टीम के अंदर शामिल किया जा सकता है इसके अलावा शिवम दूबे का भी कुछ खास प्रदर्शन देखने को नहीं मिलाए ऐसे में माना जा रहा है कि शिवम दूबे टीम में खेलते हुए दिखाई नहीं देंगे और उनकी जगा पर स्पिनर के तोर पर कुलदीब यादव को शामिल किया जाएगा क्योंकि अब न्यूयॉर्क के मैदान पर तेज गेंबास को मदद मिली है और वहां मैच खत्म हो चुके हैं ऐसे मैं अब फ्लॉरिडा के मैदान पर स्पिनर टीम को आसानी से परिशान करते हुए दिखाई देंगे तो वहीं भारतिय टीम की संबावित प्लेंग 11 के बारे में बात करें तो भारतिय टीम की तरफ से इस बार ओपनिंग करने के लिए कप्तान रोहिच शर्मा और यशस्वी जैसवाल को खेलने का मौका मिलने वाला है इसके लावा मध्यकरम में विराट कोहली, रिशपपन्त और सूरे कुमार यादफ को खेलने का मौका मिलने वाला है इतने नहीं आल राउंडर के तोर पर हार्दिक पांडिय अक्षर पटेल और रविंद्र जडेजा खेलते हुए दिखाई दे सकते है साथ में तेज गिंद्बास के तोर पर महम्मद सिराज अर्शदीब सिंग जस्परीद बुमरा खेलते हुए दिखाई देंगे और इनका साथ देने के लिए स्पिन गिंद्बास के तोर पर कुल्दीब यादफ को शामिल किया जा सकता है SMN के लाडियों के चलते भारतिय टीम कैनड़ा की टीम को आसानी से हरा सकती है तो दोस्तों आपको क्या लगता है भारतिय टीम को कैनड़ा के खिलाव जीत दर्च करने का मौका मिलेगा या नहीं नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों जैसा कि आपको पता है T20 World Cup 2024 काफी ज्यादा रुमान चक अंदाज से आगे बढ़ रहा है जहां पर अभी तक भारतिय टीम ने बहतर प्रदर्शन करते हुए तीन मैच खेले हैं और तीनों मैच में जीत हाजिल किये जहां भारतिय टीम ने सबसे पहले आइरलेंड की टीम को आठ विकेट से हराया है और इसके बाद पागिस्तान की टीम को 6 रन से हरा दिया और हाल ही में 7 विकेट से अमेरिका की टीम को भी हराया इसके चलते सुबर 8 राउंड में भारतिय टीम ने एंट्री पक्की की ऐसे में भारतिय टीम का अगला मैच कैनडा की टीम के खिलाफ 15 जून को रात 8 बजे से खेला जाएगा जिसके लिए दौनों टीम पूरी तरह से तैयार हो चुकी है लेकिन इस बीच मैच की शुरू होने बेहतरीन पुरदर्शन नहीं कर पाय लेकिन अब इस मैच में रोहिच शर्मा के उपर काफी ज्यादा बहतर पुरदर्शन करने की जिम्मेदारी रहने वाली है इसके अलावा कप्तान रोहिच शर्मा ने दूसरे सलामी बल्लेबास के तोर पर विराट कोहली को शामिल किया है जिन्होंने ओपनर बनने के बाद पिछले तीन मैच में कुछ खास कमाल नहीं किया एज़े में कप्तान रोहित चर्मा ने विराट कोहली को दूसरे सलामी बल्लेबास की जगा पर शामिल नहीं किया है बलकि उनके तीसरे नमबर पर बल्लेबासी करने के लिए शामिल किया गया है जो उनके मुख के पोजीशन भी है एज़े में दूसरे सलामी बल्लेबास के तौर पर यशस्वी जैसवाल को कप्तान रोहिच शर्मा ने शामिल किया है जो अभी तक मैच में खेलते हुए दिखाई नहीं दिये लेकिन अब इस मैच के लिए यशस्वी जैसवाल को टीम में शामिल कर लिया गया है तो वहीं कप्तान रोहिच शर्मा ने चार नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए रिशब पंद को शामिल किया है जिन्होंने अभी तक तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया है लेकिन अब रिशब पंद को चार नंबर पर विकेट कीपर के तौर पर बहतरीन पुरदर्शन करने के लिए शामिल किया गया है इतने नहीं कप्तान रोहिच शर्मा ने पांच नंबर पर बल्ले बाजी करने के लिए सूर्रे कुमार यादफ को शामिल किया है जिन्होंने पिछले मैच में 50 रंकी पारी खेल कर भारतिय टीम को जीत दिलाई थी ऐसे में अब एक बार फिर से इनके उपर बहतर प्रदर्शन करने की जिम्मेदारी है इतने नहीं दूसरे ओल्राउंडर के तोर पर उपकप्तान हार्दिक पांडिया को शामिल कर लिया गया है आपकी जानकारी के लिए बता दे हार्दिक पांडिया ने अभी तक अपनी गेंदबाजी से सभी को प्रभावित किया है ऐसे में अब उन से बहतर गेंदबाजी करने के साथ बहतर बल्लेबाजी की भी उमीद की जा रही है इतने नहीं कप्तान रोहित चर्मा ने ओल्राउंडर के तोर पर रविंदर जडेजा को शामिल किया है ऐसे में रविंदर जडेजा को बहतर पुरदरशन करने के लिए अब शामिल किया गया है इतने नहीं रोहित चर्मा ने स्पिनर के तौर पर अक्षर पटेल को बाहर का रास्ता दिखाते हुए कुलदीब यादव को शामिल किया है जिनको अभी तक टीम में खेलने का मौका नहीं मिला है लेकिन इनके उपर बहतर पुरदरशन जिम्मेदारी है इसके लावा कप्तान रोहित चर्मा ने तेज गेंदबास के तौर पर सबसे पहले जस्परीद बुमरा को शामिल किया गया है जिन्होंने पहले दो मैच में मैच का अवाड लिया था ऐसे में इनसे एक बार फिर से बहतर पुरदरशन करने की जिम्मेदारी है इसके लावा कप्तान रोहित चर्मा ने दूसरे तेज गेंदबास के तौर पर अरशदीब शिंग को शामिल किया है जिन्होंने पिछले मैच में चार विकिट लेने के साथ मैन आफ दा मैच का अवाड लिया था